देविय इले विश्विद्याले में चात्र समादान शीविर में 16 प्रकरणाय जिसमें MBA सेमेस्टर रिव्यू BAC के रिजल्ट के साथ मेडिकल के चात्रों की समस्याओं को सुना गया इनमें से कई समस्याओं को ततकाल हल भी किया गया दी-एविवी में मंगलवार को चात्र समादान शीविर में B.H.M.S के चात्रों का कहना था कि परिक्षा फॉर्म के लिंक खुल नहीं पा रही है इस कारण चात्र फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं आईए क्या कहते हैं चात्र अपनी समस्याओं के बारे में चात्र समादान शीवीर में परिक्षानी अंतरक डॉक्टर अशेश तीवारी के पास बीएस से पहले वदूसरे सेमेस्टर के छात्र पहुचे चात्रों को रिव्यू रिजल्ट और सैंपलिंग की शिकायते थी चात्र चात्रा आये हैं और उनका जो रिजल्ट से अंदर कुछ प्रॉब्लम भी आ रही है तो हमने उनको आश्वरसन दिया है कि विदन वन वीक हम उनका रिजल्ट कर देंगी कुछ MBA के स्टुटेंट्स आये थे उनका भी एक्जाना फर्स सेमिस्टर के पेपर्स हुए हैं उनको तीन पेपर्स में उनको थी पेपर्स में उनके विदन की है उसके अंदर आउट आउस सिलिबस का उनने बोला है तो हम यह वाले उनकी कंप्रेंस जो रिजल्ट कमिटी ह उसके सामने रखेंगे और जो सब्जेट एक्सपर्स से चेक करवाएंगे कि आउट आउस लिबस थे गया नहीं थे अथ गम एक से थर्टी ऐट हुआ है थर्टी एट से ठर्टी नाइन क्यों नहीं होआख कैसे दो नंबर री बड़े एक नंबर कंट नहीं बड़ा और रहा वेट नबर से मेरी लाइफ करा होगी ना एक साल अफास से मुझे पूरा रिपीट करना पड़ेगा है अगर मेरा रिजल्ट का कोई निरनाई नहीं निकलता है अगर एक नमबर का इंक्रीजमेंट नहीं होता है तो मेरा जॉब भी जा सकता है चात्रा जो थी वो MBA फोर सेमेस्टर की चात्रा है और उसका जो हमने रिव्यू का परिणाम अभी जारी करा है तो एक सब्जेक्ट में वो उसको जो मार्स अलॉट हुए है उससे वो सिटिस्वाइड नहीं थी उसका एक क्याना है कि प्लेस्मेंट हो चुका है और जॉब कर र समाधान शीविर में खंडवा से मसे जुलाजी के चात्र प्रैक्टिकल में कम नंबर आने की कारण विश्विद्याले में पहुंचे जहां उन्होंने शिकायत की इस पर उन्हें नियमा नसार कारवाई का आश्वसन दिया गया एसन कोलेज खंडवा से है हमारी प्रब्लम थी कि सारे बच्चे प्रैक्टिकल में पास थे बट प्रैक्टिकल में फेल कर दिया गया है इस्टार लगा के पूरी क्लास थी जुलाजी फाइनलियर के इस्टूनेट हैं तो यही प्रब्लम लेके आया थे तो यहां पे सुरव प्रैक्टिकल में फेल दिखाया जा रहा था चात्राओं का संतोष्ता कि उनके इत्य मार्स साथ वो पास हैं हमने इस मार्स के लिए हमारे संबंदे डीलिंग को यह केसर रिफर किया हुआ है वह एक्जामनेशन कमेटी के सामने के से केस को रखेंगे और उनकी स्कीम की अक् कंप्रिटर से आती है उसके अकॉर्डिंग लिए इन चात्राओं की बात अभी पूरी दर सत्य नहीं है इसलिए हम इसको एक्जामनेशन कमेटी को रिफर कर रहे हैं कि हमारी एक्जामनेशन की स्कीम चात्राओं की जो समस्या उसको वो नियमों के दाएरे में रखे हमारी क कमेटी परिशन के लिए और चात्राओं का हमें लगता है तो हम रिजल्ट रिवाइस करके नहीं रिजल्ट देंगे